पंजाब राज पावर कॉर्परेशन यानि PSPCL ने वड़ा फैसला लेंदे हुए पूरे पंजाब विच एक मार्ज दो सरकारी दफ्त्रा विच स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगौन संबंदी नोटिफिकेशन जारी कर देता है बिजली बोर्ड वोलो नोटिफिकेशन विच केहा गया कि एहे फैसला एक मार्ज दो लागू हो जावेगा इस तरह सरकारी दफ्त्रा नो उन बिजली बिला दा पुक्तान अगाउं करना पवेगा पहली मार्ज तो सरकारी दफ्त्रा विस स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगौन दा काम शिरू हो जावेगा अते 31 मार्ज 2004 तक पंजाब पर दे सारे सरकारी कनेक्शन कवर कीती जानगे प्रीपेड मीटर लगौन मगरो कटो कट रिचार्ज दी राशी 1000 रुपे रखनी पवेगी अते जियू ही रिचार्ज दी राशी जीरो होवेगी ता बिजली सप्लाई आपने आप बांध हो जावेगी एवी दस्या गया कि नमे लगण वाले सरकारी प्रीपेड मीटरा दी कोई सिक्योर्टी फिस्ट नहीं लगाए जावेगी मीडिया विच आई रिपोर्ट वी सामने आया कि पावर कॉम दा इस विले 26 करोर रुपे दा बकाया सरकारी विपागावल खड़ा है मोहाली चंडिगर्दी सांजी हाद दो थे बंदी सिंगा दी रिहाई दी मांग समेत होर सिक myself लेख सिक जते बंद्य दा पका मोर्चा जा रिया है आज कोमे इन्साफ मोर्चे दे कुझ मेंब्रा ने जदो चंडिगर्द विच ताखिलों दी कोशिच कीती तचन्डिगड पुलिस ने जथे उपर लाठी चार्ज केता ते पाणी दिया बोचाडा मारियां जिस्तो बात इत्थे महल तनापून हो गया कौमी इंसाफ मोर्चा आपने या मंगा नू लेके पंजाब दे मुख मंतरी पगवंतमान दी रिहाइश्वल जाना 14 सी प्रतु चन्डिगड पुलिस ने उना नू अग्गे वद्धन नहीं देता त्या आ रहे कि चन्डिगड मोहाले दी सांजी हाथ ते लंगी 7 जनरी तो बंदी सिंगा दी रिहाई नू लेके कौमी इंसाफ मोर्चे दी अगवाई हेट पका मोर्चा चाल रहे कौमी इंसाफ मोर्चे दी आगवादा क्याना कि सजावाँ पूरिया कार चुके बंदी सिंगा नू त्रंत रहा कीता जावे बेयद्भी मामले विच इंसाफ अते आरोप्या नू सजावाँ दित्या जान इस तो इलावा बेयद्भी दियां कटनामानों रोक कर लिए सक्त कानून बणांदी विमांग कीती जारी है शोमणी अकाली दल दे परदान सुखबीर सिंग बादल ने पंजाब विच आम आदमी पार्टी दी पगवंतमान सरकार उपर चूट ते फ्रेब दी राजनिती करन दे आरोप लगाए सुखबीर ने कहा कि आप सरकार ने क्रोडान लोक कानल विश्वास कात कीता है जलंदर विच मीडिया नल गाल बाद कर देयां सुखबीर बादल ने कहा कि जलंदर लोकसबादी जिमनी चोन शोमणी अकाली दल वलो बहुजन समाज पार्टी नार मिलके लड़ी जावेगी लड़ी आसान आते शोमणी अकाली दल नूँ पंजावी सिरफ तेन सिट्ना ते जित मिली आते एक सिट्न ते बस पादे उमीदवार नूँ जित हासल होई सी मुख मंत्री पगवंतमान दी अगवाई वाली पंजाब सरकार हुन जल्दी ही अराम दायक हवाई यात्रा दा आनंद मानना शुरू करेगी क्योंकि सुबह सरकार जल्दी ही आठ तों दा सिट्ना वाले फिक्स्ट विंग जट एरक्राफ्ट नूँ अपने बेड़े वी शामल करन जा रही है मान सरकार ने वकवक एर चार्टर सर्विस प्रोवाईडर कमपनियां तो अरजिया मंगवाली आहन तेहुन छेती ही पंजाब सरकार शर्तना दे अधार्ते वधिया सर्विस देन वाली कमपनिय नो सलेक्ट करेगी जिस्तो बाद सुबा सरकार दे सरकारी हेलिकॉप्टर तो इलावा निजी फिक्स्ट विंग जेट वी पंजाब दे असमान तो होर ना राजाली जानदा दिखाई देवेगा दोहजार चोविदियां लोगसबा चोना दे मद्नजर पगवंतमान सरकार वलो प्राइवेट जेट दा वदेरे इस्तेमाल कीते जान दे संभावना प्रगटाई जारी है आजे हे वी सुबा सरकार दे आर्थिक बोज होर वदेगा जदकी मुख मंतरी बननतों पहला बतार संसत मेंबर पगवंतमान शोमनी अकाली दल अते कॉंगरसी आगों आते प्राइवेट जेट दी वर्तों लेके अक्सर तांज कस देरांदे सान प्रांतों होन खुद मुख मंतरी पगवंतमान हेलिकॉप्टर दे नालनार प्राइवेट जेट ता इस्तेमाल करके सुब्बे दे बोज नू होर वदोंगे दिल्ली विच आमादमी पार्टी दी अगवाई वाली अर्विन केजरी वाल सरकारते पाचपा दे आगों दी जासूसी करवाओं दे आरोप लगे हान एहे गल CBI दी जांच रिपोर्ट विच सामनी आई है मीडिया रिपोर्ट मुताबिक 2015 विच आमादमी पार्टी दे आगों ने पाचपा दे नितामा अथे अफसरा दी जासूसी करवाई सी इसलिए एक फीडबैक यूनिट पनाएगी सी CBI ने जांच विच अजे है आरोपा नो सही पाया है सूत्रा मुताबिक CBI ने उपराजपाल वीके सकसे ना कोलो इस जासूसी मामले दी अगे जांच करण दी इजासत मंगी है आते LG ने एहे मामला हों राष्टर पती दे कोल जांदिली पे दिता है इससे दुरान पाच पादे संसद मेंबर मुनोज दिवाडी ने कहा कि दिली दी फीडबैक यूनिट जासूसी कर रही है आम आदमी पार्टी दे कारकुन छिप के गला सुन रहे हैं मुनोज दिवाडी ने कहा कि आम आदमी पार्टी दे आगू दिली ले काम नहीं कर रहे बलकि दिली दे टैक्स पर्ण वाले लोकां दे पैसे नाल गैर कानूनी तरीके नाल जासूसी कर दे हैं पार्ती रिज़्र्व बैंक ने रेपो रेट भिच 0.25 फिसरी धा वादा की तै केंदरी बैंक ने लगा था चेमी वार रेपो रेपो रिज वादा की तै exhaust shit भादा की 6.55% फिसरी तक कार देता गे इस तो पहले तेन दे तक RBI दी MPC दी ऐहन मीटिंग चल ली मीटिंग तो पार रिजर्व बैंक ओफ इंडिया दे गवर्नर शक्तिकान दास ने मीटिंग दान लेगे फैसले दी जानकारी ली पत्रकारनाल गालबात वी की थी ते आरे है कि रैपोरेट वद्धन दे कान कार अते परसनल लोन हो और महंगा हो जावेगा केंद्री बैंक दे गवर्नर ने केहा कि पिछले तेन साला दुरान ग्लोबल सितिनों त्यान विच राख दे होई दुनिया पर दे बैंकानों व्याज दरा बदा ओंडा फैसला लेना प्या है आरबिय दे गवर्नर शक्तिकान दास ने दस्या कि महंगाई नों काबू करन ली अजे है सक्त फैसले लेने जरूरी हान तुर्की अते सीरिया विच पिछले दिनी आये पुचा आलकान दोमा देशा दी हालत बत्तों बत्तर हुन्दी जारी है इस पुचा आलकान हुईया मौता दी गिंती 85 सोदे करीब हो चुकी है अधे अजे मौता दी गिंती होर वी वद्धन दा खच्च है जक्मिया दी गिंती भी 25 जारतों ज्यादा दसी जारी है तुर्की अते सीरिया दोमा देशा दी मदद ली 70 ज्यादा देश अगिया है त्यार है कि लंगी 6 फरवरी नों सुर्य तिन वजे तुर्की अते सीरिया भी 75 अर्दे गती वाला पुचालाया सी जिस नाल कई इमारतां टे टेरी हो गया सान इसे दन पार्ती विदेश मंत्रालें दस्या कि 6 तंतों वद एमर्जनसी राहत, मदद समेट 3 ट्रक सुरक्ष्यात्मक गेर, एमर्जनसी वर्तोदिया दिवाईया, ECG मशीना अते होर मेडिकल वस्तुआं सीरिया पहुंच गया है एही ट्रक दमिशक हवाई अड़े ते स्थानक प्रशासन अते वाताबन दे उपमंत्री मौतास दुआजी वलो प्राप्त कीता गया है उत्तर पच्मी पाकिस्तान दे पेशावर विच एक प्यानक सडक हाथ से दुरान, एक बस कारना टकरोन मगरो, डुंगी खाट विच जाड़े गी अते इस हाथ से दुरान, ती व्यक्तियां दी मौत हो गई मीडिया रिपोर्टर तो प्राप्ती जानकारी अनुसार हाथ सा ग्रस बस चाली तो वद सवार्यन लेके गिलगी तो रावल पेंडी वल जारे सी अते रस्ते विच तेज रफ्तार बास दी चौक नेड़े एक कारना टकर हो गई जिस्तो बात बस डुंगी खाट विच जाड़े गी ते एह प्यानक हाथ सावा पर गया पाकिस्तान दे राश्रपती आफिर अलवी अते परदान मंतरी शहबाज शरीफ ने इस हाथ से विच जान गवोन वाले दी मौत दुंगे दुख दा प्रगटावा किते है परदान मंत्री शाहबाज शरीफ ने जखमिया दे जल्दी तंधरुस्त हों दे भी कामना कीती है आते उना सेहत विपाग दे करमचारियानू जखमिया दा तुकमा इलाज करन दे निर्देश दिते हान फिल्हाल आज दे बुलेटें दे विचैना ही और खबराली वेगदरो परवासी टीवी में दे अजाज़त तानवाद